बढ़ते कुरोना वायरस से बचाफ को लेकर सौस विभाग चिंतित है इसलिए वे अपने स्टाफ के साथ लगतार मीटिंग कर रहा है और इसके उपाई बता रहा है जिससे कुरोना को रुका जा सके आज भी नागर कस्पताल अंबाला में पियमो सतीश कुमार की अध्यक्ष्टा में एक मीटिंग हुई जिसके बाद सभी स्टाफ को इससे बचाफ के टिप्स दिये गए को जागरुक करने से पहले खुद जागरुक होना जरूरी है अंबाला का स्वास्ति बिभाग यही करता नजरा रहा है जहां एक और बिभाग लोगों को जागरूप कर रहा है वहीं अपनी स्थाप को भी लगातार मीटिंग कर जागरूप करने में लगा हुआ है आज भी पियमो सतीश कुमार ने मीटिंग कर सभी स्थाप को मास्क किस तरह पहनना है और हाथ किस तरह धुने है इन सभी को लेकर स्थाप को जागरूप किया प्यावू सतीश कुमान ने बताया कि वे लगातार मीटिंग कर अपनी स्ठाप को बता रहे हैं कि वे किस तरह से मास्क पहनें, किस तरह से हातों को धुए और ये मीटिंग हर रोज लगातार जारी रहेगी जिससे बचाव किये जा सकें हमने करोना वारे से संबंदित पहले भी अपने डिपार्टमेंट के सभी करमचारी अधिकारी डॉक्टर्स के हम फेज वाइस ट्रेनिंग सेशन रख रहे हैं रिपीटिटली उनको इसके बारे में अवेयर कर दें आज हमने क्लास फोर सफाई करमचारी जो की में बिल्डर्स हैं जो सारी सफाई का विवस्ता उनके कंदों पर होती है और उनका जो कंटेक्ट होता जादा होता सर्फेस से उनसे उनको बचने के हैतियार मास्क पहनने की विदी क्लोरी नेशन और सैनेटाइजेशन के बारे में सारा डिटेल में बताया और डिमास्टेट करके भी बताया आप कल हम इसके बाद स्टाफ नर्सिस और फार्मसिस्ट के ट्रेनिंग लेंगे और फिर उसके बाद डॉक्टर्स की और ये प्रोसीजर चलता रहे अभी तक तो 31 माज तक तो गॉर्णमेंट के ड्वाइजरी है हमने फॉलव ही करना है पर ये इन जनरल भी हॉस्पिटल करम चारी तो डेली किसी ने किसी इंफेक्शन से जूचते रहते है तो इसलिए इनको इस बातों के बारे में उचित ग्यान होना पहुंच जरूए अस्पताल का स्टाफ भी इस मीटिंग के बाद पियमो की बताई हुई बातों पर अमल कर रहा है और अच्छी तरह से मास्क आधी लगा कर काम कर रहा है स्टाप ने बताया कि आज की मीटिंग में PMO ने बताया कि कुरोना वाइरस से किस तरह से बचाओ करना चाहिए साथ ही मास्क आधी का इस्तिमाल कैसे करना चाहिए और किसी चीज को ने चुना है दरसल कुरोना से संक्रमेट मरीजों की संख्या तेजी से बढ़ती जा रही है और इसे रोकने के लिए बचाओ हर इस्तर पर जरूरी है सरकार अपने और से तैयारियां कर रही है अब हमें अपने और से ध्यान रखने की ज़रूरत है